Hey guys, welcome back to my channel. तो फिर हाजिर है आपकी अपनी प्रीति गुप्ता नए वीडियो के साथ। आज मैं अंकुरित किए हुए मूंग को मूंग को कैसे अंकुरित करना है आपको दो दिन के अंदर जिस प्रकार से मैंने अंकुरित किया है उसी प्रकार से आप भी कैसे अंकुरित कर सकते हैं, आज वो वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कि मात्र दो से ढाई दिन के अंदर मेरे जो मूंग है वो इतने अच्छे से अंकुरित हुए हैं, इनकी जड़ें भी निकल आई है और हल्की हल्की सी पत्तियाँ भी निकल आई है। दोस्तों, इस प्रकार अंकुरित मूंग को अगर आप खाते हो तो इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन होता है, विटामिन्स होता है, आयरन होता है, काफ़ी ज़्यादा सेहत के लिए हमारे अच्छा होता है। हमें स्प्राउट्स खाने भी चाहिए। अगर आप इसे फ्राई करके ना खा सके तो आप इसे सिर्फ एक चम्मच दो चम्मच के करीब रोज़ अगर ऐसा कच्चा भी अंकुरित किया हुआ अगर खाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। देखिए, मैंने इसे वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद मैं इसे एक कटोरी लिया है। वॉश करने के बाद मैंने इसे पानी में रात भर रहने दिया है। रात भर रहने के बाद आपको क्या करना है, ये रात भर पानी में भीगने के बाद देखिए हल्के हल्के फूल गए हैं। इसके बाद आपको एक कपड़ा गीला करके इसके ऊपर रखना है। मैंने इस प्रकार से एक डाली ली है ताकि इसमें हल्की सी एयर भी रहे और ऊपर से इसे गीले कपड़े से ढक दिया है ताकि इसे ये जल्दी से जल्दी अंकुरित हो पाए। तो देखिए जस्ट रात को रखा, सुबह मैंने इसे ढक दिया और वापस शाम को मैंने जब देखा तो ये इत, इतने ज़्यादा अंकुरित हो चुके थे। आप देख सकते हैं कि ये कितने अंकुरित हो चुके हैं, ऊपर की ओर आप देख सकते हैं। तो इतनी फास्ट अंकुरित होने का एक मेन कारण यही है कि आप इसे थोड़ा सा अंधेरे में रखें, ज़्यादा लाइट ना आ पाए। जब हम मूंग को धरती में डालते हैं तो धरती में डालने के बाद हम देखते हैं कि ये जल्दी अंकुरित होते हैं, इसीलिए इसे ज़्यादा ढक कर रखा है। अब वापस 12 घंटे बाद मैंने देखा तो इस प्रकार से हमारे जो मूंग है वो अंकुरित हो चुके हैं, आप देख रहे हैं। वापस 12 घंटे बाद, यानी कि टोटल इसे 36 घंटे होने आ गए हैं। डेढ़ दिन में इस प्रकार से ये अंकुरित होकर रेडी हो गए हैं। आप इसमें देख रहे हैं, इसमें मैंने मेथी दाना भी लिया है। और पूरे दो से ढाई दिन बाद आप देखेंगे कि हमारे मूंग इस प्रकार से अंकुरित हो चुके हैं। आपको क्या करना है, आ, सु, आ, हर सुबह और शाम में कपड़ा हटाकर कपड़े को वापस गीला करना है, हल्का हल्का इन दानों में पानी छिटकना है और वापस कपड़े से ढककर रख देना है। मात्र दो दिनों में आपके मूंग इस प्रकार से अंकुरित हो जाएंगे और खाने के लिए रेडी हो जाएंगे। जब आप इस प्रकार से मूंग को अंकुरित करेंगे तो ये बिल्कुल भी ख़राब वाला स्वाद इसमें नहीं आएगा। आपको फ्रीज़ में रखने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और अगर आप इसकी रसे वाली सब्ज़ी बनाते हैं, रस वाली सब्ज़ी बनाते हैं तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, क्योंकि ये बहुत कोमल डंठल होती है और इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन प्रोटीन होता है। हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये।
आ, और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाती है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स।